गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग इस वीडियो में ये कक्षा चार फुलवारी, जिसका पहले नाम कलरव था तो इसमें हम लोग अभ्यास प्रश्न देखेंगे। ये पाठ आठ है, टोकरी में क्या है। तो इसके पहले रीडिंग कर लेते हैं क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंटरेस्टिंग लेसन है। तो सबसे पहले इसके हम इस पार्ट की रीडिंग करेंगे और इसके बाद इसके हम अभ्यास प्रश्न और इसका सारांश इसी वीडियो में देखेंगे। तो टोकरी में क्या है? गर्मी की छुट्टियों का अंतिम दिन है। अदिति नानी के पास से अपने गांव लौट रही है। उसके पिताजी लेने आए हैं। वह अपने घर जाने के लिए तैयार हो रही है। नानी, अदिति, मैंने इस टोकरी में कुछ बांध कर रखा है, इसे भी अपने साथ ले जाना। अदिति, अरे वाह, टोकरी में क्या है नानी जी? नानी, तुम स्वयं अनुमान लगाकर बताओ कि क्या हो सकता है। अदिति, अच्छा तो मुझे सोचने दो नानी जी, या तो इसमें मिठाई है या फल। नानी, फल है? अदिति, आहा, तब तो इसमें अवश्य ही सेब होंगे नानी जी। नानी, नहीं, सेब नहीं है, फिर से सोचो। अदिति, ठीक है नानी, सोचती हूँ। अच्छा ये तो बताओ कि यह फल छोटे पौधे पर लगता है या पेड़ पर? नानी जी, पेड़ पर। अदिति, तब तो यह नारंगी है। नानी, नहीं बिटिया, नारंगी भी नहीं है। अदिति, अच्छा यह पीला है या लाल? नानी, पीला है। अदिति, यह तब यह आम होगा। नानी, ना ना, आम भी नहीं है। अदिति, अच्छा आ, मुझे फिर से सोचने दो, इसकी आकृति कैसी है? नानी, गोल है। अदिति, तब अमरूद होगा। नानी, नहीं, अमरूद नहीं है। अदिति, अच्छा यह स्वाद में कैसा है, मीठा, खट्टा या कसैला? नानी, इसका स्वाद खट्टा है। अदिति, तब तो यह जरूर माल्टा होगा। नानी, नहीं बिटिया, तुम करीब करीब तो पहुंच गई हो, फिर भी थोड़ा प्रयास करो। अदिति, ठीक है नानी, अच्छा बताओ यह फल किस काम में आता है?
इसी के आगे है, नानी, अचार और शरबत बनाने के काम आता है अदिति। नानी, अब मैं जान गई कि यह क्या है। नानी हाँ बिटिया, ठीक बताया, शाबाश। ये अदिति ने क्या फल बताया होगा? ये फल है नींबू। तो अब हम इसके अभ्यास प्रश्न देखेंगे। अभ्यास प्रश्न देखने के पहले हम इस पाठ का सारांश देख लेते हैं। तो ये पाठ का सारांश, गर्मी की छुट्टियों के अंतिम दिन अदिति नानी के साथ, नानी के घर से अपने गांव लौट रही है। अदिति की नानी ने अदिति को एक टोकरी दी। अदिति अपनी नानी जी से टोकरी में रखी चीज़ों के विषय में पूछती है। नानी जी ने अदिति को अनुमान लगाने के लिए कहा। अदिति अनुमान लगाकर नानी जी से कहती है कि टोकरी में मिठाई है या फल। नानी जी बताती हैं कि फल। अदिति सोचकर बताती है कि टोकरी में सेब होंगे। नानी जी कहती हैं सेब नहीं है। फिर अदिति नानी जी से पूछती है, यह फल छोटे पौधे पर लगता है या पेड़ पर? नानी जी बताती हैं कि पेड़ पर लगता है। अदिति फिर नारंगी बताती है। नानी कहती हैं नहीं। अदिति पूछती है कि फल पीला है या लाल? नानी जी उसे बताती हैं कि फल पीला है। अदिति आम बताती है, लेकिन नानी जी कहती हैं कि आम भी नहीं है। फिर अदिति अमरूद बताती है, लेकिन नानी जी कुछ और कहती हैं। अदिति उस फल का नाम, उस फल का स्वाद पूछती है कि मीठा है कि खट्टा है कि कसैला है, तो नानी उसे बताती हैं कि इसका स्वाद खट्टा है। अदिति फौरन माल्टा बताती है। नानी जी, नानी ने अदिति को थोड़ा और प्रयास करने के लिए कहा। अदिति फिर नानी जी से पूछती है कि यह किस काम आता है? नानी जी उसे बताती हैं कि यह फल का अचार या शरबत बनाया जाता है, यानी इस फल से अचार या शरबत बनाया जाता है। तब अदिति ने उसे फल का नाम नींबू बताया। तभी नानी जी ने अदिति को शाबाशी दी। इसके बाद हम लोग इसका अभ्यास प्रश्न देखेंगे। इसमें सबसे पहले अभ्यास प्रश्न में आता है बोध प्रश्न, उत्तर दीजिए। अदिति अपने घर क्यों लौट रही है? तो इसका उत्तर है कि अदिति अपने घर इसलिए लौट रही है क्योंकि उसकी गर्मी की छुट्टी समाप्त हो गई है। खा, अदिति ने टोकरी में किन किन फलों का अनुमान लगाया? तो इसका उत्तर है कि अदिति ने टोकरी में सॉरी, अदिति ने टोकरी में सेब, नारंगी, आम, अमरूद और माल्टा आदि फलों का अनुमान लगाया। इसके बाद आता है अगला प्रश्न, वास्तव में ये फल कौन सा था? तो उत्तर है वास्तव में यह फल नींबू था। अगला है प्रश्न प्रश्न संख्या दो कि नीचे लिखी पहेली को बूझिए और पूरा कीजिए। पहेली का उत्तर मूली है। अब प्रश्नों का उत्तर देने में अमन की सहायता कीजिए। तो देखते हैं, अमन, मैंने बाजार से कुछ खरीदा, यह मेरे थैले में है। अंकिता, यह फल होगा या सब्जी? तो अमन कहता है कि यह सब्जी होगा। फिर अंकिता कहती है यह ज़मीन पर उगता है या अंदर, ज़मीन के अंदर? तो अमन कहता है यह ज़मीन के अंदर उगता है। फिर अंकिता कहती है कि यह सफ़ेद है या रंगीन? तो फिर अमन कहता है यह सफ़ेद है। इसके बाद अंकिता पूछती है तब यह मूली है। इसी तरह से यहाँ पर एक और पहेली दी गई है। यहाँ आपको प्रश्न बनाने हैं, उनके उत्तर दिए गए हैं। यानी प्रश्न पुस्तक में प्रश्न दिए गए हैं, प्रश्न बनाने हैं और उनके उत्तर दिए गए हैं। तो कोष्टक में दिए गए संकेतों का उपयोग कर सुमन को प्रश्न बनाने में मदद कीजिए। उत्तर दिए गए हैं तो इसके में प्रश्न बनाते हैं। विमल, मेरे पास एक जानवर की तस्वीर है, क्या आप बता सकते हो कि तस्वीर किसकी है? सुमन, क्या यह जंगल में रहता है? विमल, नहीं, यह घर में रहता है। सुमन, क्या यह मांस खाता है? तो ये मांस हमें जो है ये ये दे दिया गया है हिंट के लिए, संकेत के लिए। हमें इसी शब्द का प्रयोग करते हुए प्रश्न यहाँ पे बनाना है। इसके बाद विमल, नहीं, यह घास खाता है। सुमन, क्या इसके सींग होते हैं? तो विमल कहता है नहीं, इसके सींग नहीं होते हैं। फिर वह सुमन कहती है क्या यह तेज दौड़ता है? तो तेज दौड़ता यहाँ पे हिंट दिया गया है। तो विमल, हाँ, यह तेज रफ्तार से दौड़ता है। फिर सुमन, क्या यह तांगा खींचता है? तांगा खींचता ये दिया गया है हिंट। अब विमल, हाँ, यह तांगा खींचता है। सुमन, तब यह एक घोड़े की तस्वीर है। अब इसके बाद अगला एक प्रश्न दिया गया है कि अब करने की बारी, तो एक पहेली दी गई है का ये प्रश्न संख्या तीन है। इसके ऊपर ताल बनाओ, इसके ऊपर नहरें, इसके ऊपर नदियां बहती जिनमें उठती लहरें, कोई इसमें बाग लगाता कोई करता खेती, यह सबको देती है सब कुछ पर किससे क्या लेती। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा बताओ, ये क्या है? ये है पृथ्वी।
इसी तरह से एक और पहेली दी गई है कि बादल लेकर उड़ती हूँ, नहीं किसी को दिखती हूँ। तो बताओ ये क्या है? ये है हवा। अब एक हाँ एक और है, एक छोटा सा बच्चा, ये पहेली आपको अपने आप बनानी है। तो एक छोटा सा बच्चा उसके पेट कटा कटा, तो बताओ ये क्या है? ये है गेहूँ। अब इसके बाद प्रश्न संख्या घ, टोकरी में जो फल है वह कुछ बातों में दूसरे फलों से मिलता समानता है, मतलब मिलता है, उनमें कुछ समानता पाई जाती है। जैसे वह पेड़ पर लगता है, वह पीला है, वह गोल है, वह खट्टा है। तो ये जो हिंट दिए गए हैं, जो संकेत दिए गए हैं, ये कई फलों से मिलते जुलते हैं, लेकिन कई बातों में अलग अंतर है। आपके आसपास की तमाम चीज़ों में कुछ बातें समान होती हैं, जबकि कई बातों में अंतर होता है। नीचे की सूची में दी गई चीज़ों में बातें समान हैं और क्या अलग या अंतर है, इसको हमें लिखना है।